हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ हैं, अच्छे हैं और आप अपनी आरएएस की प्रिपरेशन में जुटे हुए हैं। आप सभी अच्छे से जानते हो कि एग्जाम में बहुत ही कम समय बचा है और मैं भी आपका जो समय ले रहा हूँ ये आपका बहुत ही प्रीशियस समय है। लेकिन आप सभी को अच्छे से पता है कि हमारा जो एग्जाम होना है उस एग्जाम हॉल में जो हमारा सबसे अहम रोल रहता है वो रहता है एग्जाम सेंटर का। उसके रिगार्डिंग आज एक नोटिफिकेशन या हम बोल सकते हैं न्यूज आई है, वो कैसी है कि, कि भाई परीक्षा केंद्रों का जो गठन है वो आपको एक सप्ताह पहले पता चल जाएगा। थोड़ा सा हम इसे विस्तृत में देखते हैं कि परीक्षा केंद्रों का हुआ गठन, एक सप्ताह मिलेगी शहर की जानकारी। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा राजस्थान राज्य एवं अधीनस्थ सेवा संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2023 यानी RAS PRE की जो प्रारंभिक तैयारी है उसका जो फाइनल स्टेज पूरा हो चुका है और वो एक अक्टूबर को जो एग्जाम होने उस एक अक्टूबर के एग्जाम में एक सप्ताह पहले यानी लगभग ये मानिए कि हमको 25 सितंबर तक क्या पता चल जाएगा कि भाई हमारा कौन से शहर के अंदर एग्जाम होना है। सो पांच पदों के लिए जो एग्जाम होना है, फॉर्म बहुत कम भरे गए हैं, छह पॉइंट सतानवे यानी सात लाख के आसपास, कितनी परसेंट अटेंडेंस रहेगी। और इस बार एक नई चीज है वो पांचवा विकल्प। तो इसके रिगार्डिंग मैं एक छोटी सी बात कहूंगा आपको पांचवें विकल्प पे। देखो क्या समस्या आ रही है, स्टूडेंट्स जो रेगुलर एग्जाम जैसे दे रहे होते हैं टेस्ट सीरीज, उनको तो ये पता होता है कि हमारे पास पांच ऑप्शन है, लेकिन जो फर्स्ट टाइम देगा उसकी एक बड़ी प्रॉब्लम आएगी, वो ये है कि किसी क्वेश्चन के अंदर अगर हमारे पास डी ऑप्शन आता है तो हम क्या करते हैं, डी का मतलब हम ये मान के चलते हैं कि लास्ट ऑप्शन है, लास्ट विकल्प है, और लास्ट विकल्प अब की बार क्या होगा, पांचवा होगा। तो अभी जो पेपर मान लीजिए टेस्ट सीरीज हो रहे हैं काफी संस्थाओं के, तो उनमें जो हमारे रिलेटिव या स्टूडेंट्स या दोस्त फ्रेंड भाई बंधु एग्जाम दे रहे हैं, उन्होंने ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम बताई है। उन्होंने बोला भी है कि सर आप जब भी यूट्यूब पे सेशन लो ये जरूर बताना, क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट यही गलती कर रहे हैं, आप ज्यादातर डी ऑप्शन वाले लास्ट ऑप्शन भर दे रहे हैं और वो पता चल रहा है कि, कि वो तो पांचवा विकल्प है। तो इस बात के लिए आप सचेत रहिएगा। और दूसरी सबसे बड़ी बात क्योंकि भाई अब आपके लास्ट टाइम बचा है, आपने लगभग लगभग राजस्थान के सारे सब्जेक्ट पढ़ लिए हैं, सर्वे वर्वे पढ़ लिया, करंट अफेयर्स पढ़ लिया, इंडिया के भी मैराथन्स देख ली होगी, लेकिन मैथ रीजनिंग को तो भूले ही जा रहे हो। मैथ रीजनिंग के कुछ ऐसे टॉपिक है जिनके माध्यम से आप क्या कर सकते हो, एग्जाम में चार पांच क्वेश्चन और सही कर सकते हो। और जैसा अभी आपको पता है एक वीडियो में दिलीप सर ने बताया भी था, दिलीप सर से आप अच्छे से वाकिफ हो, उन्होंने बोला कि लास्ट दिन रीजनिंग हो सकता है, लास्ट दिन हम चाहते हैं कि हमें पढ़ना नहीं होता है लास्ट दिन, लेकिन हम क्या करते हैं, दिल नहीं मानता जी, दिल बेईमान है या दिल बच्चा है जो भी है, कि हम तो लास्ट दिन एग्जाम हॉल तक पढ़ेंगे, तो लास्ट दिन पढ़ाई भी हो जाए, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट रहे, तो वो रह सकती है आपकी रीजनिंग। तो लास्ट दिन आप हमारे साथ जो हमारा कोर्स है इसमें रीजनिंग पढ़ सकते हो और सारे टॉपिक एक दिन में कवर कर सकते हो, जिसकी फीस मात्र एक सौ निन्यानवे है मैथ और रीजनिंग दोनों की। मैथ्स का कोई एक आधा टॉपिक, प्रोबेबिलिटी, क्रमचय संचय, जिनको टफ लग रहा है वो यहां से पढ़िए, जिनको मीन मीडियन मोड टफ लग रहा है वो यहां से पढ़िए। यहाँ एकदम आसान तरीके से समझा है। साथ में आपको दस टेस्ट भी दिए गए हैं, तो एक सौ निन्यानवे रुपए में आप आराम से इस कोर्स को एग्जाम तक पढ़ सकते हो, ठीक है। और एग्जाम हॉल में आप एक खास बात का ध्यान रखना कि जैसे आपका एग्जाम होना है नौ से बारह, नौ से बारह, या मान लीजिए एक से दो, या फिर मान लीजिए ग्यारह से ग्यारह से दो, एक से दो नहीं ग्यारह से दो, दोबारा बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपका ग्यारह से दो एग्जाम होना है, तो आप यहाँ पर जो घर पे टेस्ट दे रहे हो वो ग्यारह से दो में ही दीजिए। आप अपने आप को उस जोन में लाइए, आदत डालिए ग्यारह से दो बजे की बैठने की, आप अपने आप को उस जोन में लाके सेट कीजिए ताकि परीक्षा हॉल में आप एकदम कंफर्ट जोन से टेस्ट को दे सकें, ठीक है। और इस बार कट ऑफ का थोड़ा सा वेरिएशन बढ़ सकता है, तो इसलिए हमें टारगेट अच्छे से लेके चलना है ताकि कि हम एग्जाम के अंदर अच्छे से सेफ जोन में आ सके और मेंस के लिए आगे बढ़ सके। तो बाकी फिर भी आपको लग रहा है कोई डाउट्स है या कोई मैथ्स के टॉपिक पढ़ाने हैं तो मुझे बता दीजिएगा कमेंट करके, हम यूट्यूब पे आपको करवा देंगे। बेस्ट विशेज के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, और हम यही प्रार्थना करते हैं कि आप सभी का प्री अच्छे से क्लियर हो जाए। लेकिन एक बात आप अच्छे से ध्यान रखना कि आपके पास अभी भी टाइम है, आप खुद को समय दीजिए, रिवाइज कीजिए सब्जेक्ट को, revise revise revise, revision mode में डाल दीजिए पंद्रह दिन, तब तक जाके आपका एग्जाम में परफॉर्मेंस बेटर हो पाएगा। और टेस्ट दे लीजिए पाँच सात, जीरो टेस्ट के साथ एग्जाम क्रैक नहीं होगा, पाँच दस टेस्ट दे लो, अभी तो आ, प्रेशर कम है एग्जाम के पास, पच्चीस तारीख को आपका मूड ही नहीं होगा टेस्ट देने का, आप डरोगे क्यों? क्योंकि आपको लगेगा जी मेरा स्कोर कम आ गया, तो इसलिए अभी इन दिनों में टेस्ट दो और रिवीजन करो, नई चीजें मत पढ़ो, ट्रायल मत मारो। चलिए, थैंक यू सो मच.